पहले कॉलर हमारे साथ हैं सोनिका जी पटियाला से स्वागत है आपका सोनिका है जी उच्छती साल उसकी उमर है जी उसकी ना यूटरस में न रिशोड़ी है जी अर ब्लीडिंग बहुत जादा होती है जी हलो जी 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 अच्छा ये शादी शुदा है ये शादी शुदा है जी जी शादी शुदा है जी शादी शुदा दो बत्ते हैं जी ठीक ठीक है अच्छा फिकर नहीं करें और एक आसान नसका है और ये होता है अलोविरा का सिर्का सिर्का अलोविरा का सिर्का जरा मुश्किल से मिलता है दो चम्मच रोजाना रात को पानी में मिलाकर एक गिलास पानी मिलाकर पला दिया करियें आपकी बच्ची का ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है राजवती तुगलकाबाद से हमारे साथ स् हम जावीं जी नमस्ता आए जी आदर हैं अधा जी बताइए मैंने मेरे दशायों ने पैरों में वह जोगी पेट भी सापने हो गया और गया बहुत जाद़ बने पेट में बहुत गर्मी बनी और एलर्स तो मैंने आपने हम फ़ॉन कर रहो तो इन्होंने मुझे ऊदिया और जी लिया आपने आपने मैंने आपके हम फ़ॉन कर रहा है ने सिर्का मिला आपको इस्तमाल करने लगी पिर का आज ही आया और तो मैं आप बिमारी बता रही एक तो मेरे सूजन है ठीक तो एक साप नहीं हो ए जैस बहुत जाद़ बने है और यह पिट पन तो बहुत है एज कितनी है आपकी है एज मेरी होई बामन तरेपन तो हुएगी जोपसर ठीक तो देखिए यह सिर्का तीन चम्मच रात को पानी में डाली है एक गिलास पानी में ऐसे ऐसे ही मत पीना काफी तेज होता है एक गिलास दो धाई सो गिराम पानी में मिलाकर रात को सोते समय मैं पिया करें दिए पेट का सिस्टम पूरा ठीक होगा और वरम जिस वज़े से आता है वो वज़ा खतम होने होनी चाहिए कब तूट जाएगा और आपकी ये दोनों तीनों परिशानियां ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है मन अगरबाल हरियाना से हमारे साथ स्वागत है आपका हलो राम राम हंकेम जी जी आदा बताई जी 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 मैं भी आपको सलाम कर रहें वालेकम सलाम जी जी बताई हमारी महबूबा को दिक्काद है जी जाने मन को तकलिफ में है क्या दिक्कत है दिक्कत है जी इनको एक तो सिर में दर्द बहुत होता है दूसरा नंबर जी दो पानी की भी दिक्कत है सफेद पानी आता है हाँ जी सफेद पानी की दिक्कत है तिर में दर्द बहुत रहता है ठीक उसकी वज़े से खान पान पेट के अंदर गैंस बहुत बनती है महराजी बहुत ज़्यादा गैंस की दिक्कत है इतनी तकलीफ होती है गैंस की तो दिक्कत हिमत इतना तजाब बनता है तो महाराज जी कुछ किर्पा करिए आप उनकी अपनी महवववा की उमर बता दिये खाली मुझे तीस साल है जी ठीक है और देखिए मैं भी आपको अच्छा नुस्खा बताता हूँ य। और आपको बनायें एगर वाग़ी आप उनके चाहते हैं तो अपने हाथ से घर में बनाना और वो ये है कि आपको लेनी है 200 गराम अलसी, 200 गराम आमला, 200 गराम साइफ और 200 गराम धनिया 200 g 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 कि आप अपने में बूब से तालुक की बात कर रहा है तो घर में पाउडर बनाएं और तीन चार गिराम तकरीबन एक टाइम में दे सकते हैं वसे एक टाइम में फाइदा होना शुरू हो जाता है बहुत जरूरी हो तो दो बार भी एने एक छोटा चाय का चम्मच और एक बार से दो बार तक पानी जिया करें और पाँच बार गरम पानी पीने को है मेरे तरफ से तो उनको फायदा होना मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है नीलम हरियाना से हमारे साथ स्वागत है नीलम जी आपका ना मश्कार जी नमश्कार निल्व जी आदाब बताईए क्या सवाल है? प्रेना मुझे आदाब मेरी मम्मी के बारे में पूछना है मेरी मम्मी को है ना अस्तमा की बहुत ज़्यादा प्रेसानी है स्क्वास इतना है साथ में बलगम बनता है कुछ भी खालो और सीधा चलानी जाता है जुक्ति चलती है ये 25 थी साल प्रेसानी है कफ बहुत ज़्यादा बनता है एजब बता दीए मम्मी की जरीर में पूर 75 तर्साल है जी बहुत ज़्यादा प्रेसान है इतना कफ बनता है सारा जिनों सानी आपकाना तितना कुछ भी ने खाज़ रखती है कि अच्छा देखिए सॉंट और अलसी आप लीजे और अलसी को थोड़ा भून लीजे जिसे तीन चो ग्राम अलसी तो दो सो ग्राम सॉंट लेनी है और अलसी को थोड़ा भून के पाउडर बनाना है फिर ये एक चमच रोजाना इनको दिया करें और अगर शुगर वगरा नहीं है तो शहद में भी डाल सकते हैं ये जितने ये वजन है इनका इतने ही शहद में डाल दीजे और एक चमच इनको दिया करें वजरत हो तो दो बार भी दे सकते हैं गरम पानी से और पांच बार गरम का इलाज है, और जो ये सीधी नहीं चल पाती है, उसके लिए गॉन आता है, गॉनसिया काला गॉन कहते है इसे मुशक्ल से मिलता है, और असली ही लेना अरो मेटेरियल लेना पिसा पिसाय नहीं, कोई भी कितना भी का है, और यह آढ़ा गिराम सुबह, आदा गिराम शाम, इनको खाने के बाद, बगएर चर्बी के दूस से, रईस हैं तो जूस से, गरीब हैं तो पानी से, दो बार आदा आदा गिराम ही देना, इससे जादा खुराक नहीं दे सकते, आप देखेंगें कि इस उमर में भी ये सीधी हो गई, और इनके हाथ पैरों म आपने इतनी बुजर्ग मा के लिए ख्याल किया, सब बच्चे ऐसे नहीं होते, और आप अपनी मा का ऐसी ख्याल लखा करिए, भगवान आपकी बहुत मदद करेगा, जिंदगी में हर जगा पर आपकी मदद करेगा, नेक्स्ट कॉलर हैं, दिवान चुन्द जी, पत्याला है, उसके दो बच्चे हैं जी, उसकी यूट्रेस के अंदर जो मतल वो के आठ है, आठ है में में की रिसॉली है जी, और उसको बलेडिंग बहुत ज़्यादा उत्या है, जी, चीक है, हाँ देखिए, एक सिर्का आता है, अभी शाद आपकी घर से फोन आया था, या ये दू अलो वीरा का सिर्का, अलो वीरा का जूस तो सब पीते हैं, लेकिं शिर्का उससे सो गुना फाइदे मन होता है, तो तीन चमच रात को पानी में एक गिलास पानी मिलाकर रोजाना बच्ची को पिलाया करें और उपर वाले से आप प्रात्मा भी करें, बच्ची का ठीक होना मुम्किन है, चले इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है, दिल्ली से हमारे साथ अरुन जी, स्वागत है आपका, जी नमस्कार, जी अदावर, अदावर साहब, बता ये क्या सेवा करूँ, अरे वाइब को माजून आर के दे रहे हैं लिए, तो क्या उनकी खांसी थोड़ा सा बढ जातवा लग रहे हैं तो कितने दीन से दे रहे हैं, चार पांच इस दे रहे हैं और ये कंट्रोल करने लगे, ये तो आट-ड़ दिन बाए फैट दिन बाद आट दिन बाद काम शुरू करती वह और अभी ऐलोपैस्टिक दवा देते रहें, जब ये कंट्रॉल करने लगे यह 8-10 दिन भाई थोड़ा थोड़ा फाइदा शुरू करती है और जब यह कंट्रोल करने लगे तो फिर अपने डॉक्टर के मश्वरे से कम करना दवाई एक दम से छोड़ नहीं सकते हैं क्योंकि काफी ऐसी मरीजा हैं जिनको काफी परिशानी हैं तो जैसे जैसे यह कंट्र इतना पर्सेंट फाइदा उत्ती पर्सेंट दवा छोड़ सकते हैं एक दम मत छोड़ी है नहीं तो तकलीफ में आ सकती हैं यह दीजे अभी दोशना काम भी शुरू नहीं किया पांच दिन में तो कुछ भी नहीं होता युना इन दवा आट दिन के बाद फाइदा शुरू यह दो बहुत ज़्यादा ऑदिना खा तूपियूं हो मैं और मतलब हर उसमें जक्रण रहती है पूरी बोदी हाथों में बहुत प्रॉब्लम होती है मुझे उच्छते हुए जिसे नजसे मेरी कथी हो जातते हैं ऐसी प्रॉब्लम है जोब्लम है और उसे इस्तेमाल करना शुरू करो तो ये खतम होते होते आदमी को फाइदा मुम्किन है लेकि सही हम बरतना क्योंकि पांच-छे साल से जो आप तकलीफ उठा रहे हैं मुझे आपसे पांच-छे महीने चाहिए क्योंकि ये आईरवेदी की युनानी दवा बता रहा हूं और ये राव मेटरियल ही लेना यानि कच्ची दवा लेना कोई का है पिसावा है कोई का है टैबलेट है बिल्कुल नहीं ये आपको खुद लेना है खुद बनाना है इसका पाउडर बना लीजे और इसका पाउडर बना के देखिए ये चुटकी है कहलाती है चुटकी ऐसी दो दो चुटकी सुबा नाश्ते के बाद खाईए और दो चुटकी रात तो खाने के बाद खाईए और पानी पीजे बगएर चर्वी का दूद पीजे या आप रईस आदमी लोग हैं तो जूस भी पी सकते हैं सब को सबसे फाइदा होता है चर्वी वाला दूद मत पीना अगर इस उमर में चर्वी वाला दूद फाइदा नहीं करता तो देखे 8-10 दिन मुझसे कुछ मत कहना यह 8-10 दिन के अंदर आपको फाइदा शुरू करेगा और यह 1200 ग्राम खतम होते होते आपकी बीमारी का खात्मा मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है अमरेश हमारे साथ पंजाब स स्वागत है आपका मुश्कार रगुंसाब जी बताईए जी अदर तब मिरे को प्रावलम दीए मिरना हाथ परो में खिचाव रहता है क्या दिक्कत है आपका इसी ने हाथ परो में खिचाव रहता है एज बता दीजे भाई आप अपनी 34 साल और बहुत छोटी उमर में इती क्या करते हैं ऐसा प्रक्टि काम है फ्रक्टि कोई मेहनत मेहनत करते हैं जादा आपका इस अमर में जल्दी शुरू हो गई आपको कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वज़ा से यह सब हो रहा है और देखिए एक दवा भी बता देता हूं क्योंकि काफी लोग यह सोचते हैं कि हां से मगाएं कैसे करें तो एक दवा आती है कैपसूल टी केर टी फोर टाइगर सुबा शाम खाने के बाद एक एक कैपसूल खाएं और निश्चिन्थ हो जाएं रखिए वो ही मैं आपसे कहूंगा पांच आठ दिन दस दिन के बाद आपको फाइदा शुरू होता है यह औ पांसिया लें और उसको इस्तमाल करें अदाद ग्राम तो फाइदा मुम्किन है